हेलो दोस्तों, मैं Dr S P Deyy आज आप लोगों से बात करूंगा एक बहुत ही अच्छे टॉपिक पे जिसका medicine और जिसका लिए बहुत सारे रिक्वेस्ट मेरे पास आ चुके हैं, वो है homeopathy for anxiety, fear and panic attacks. कौन कौन से ऐसे medicine है जो हम लोग इजीली ले सकते हैं और कौन से सिम्टम्स के ऊपर, लक्षण के ऊपर हम लोग ले सकते हैं जिससे हम लोग का जो पैनिक अटैक है, anxiety है, stress है, ये कम हो जाए। तो दोस्तों इस video को ज़रूर अंत तक देखिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। स्टार्टिंग जो हम लोग का जो हम लोग का जो medicine है उसको हम लोग बोलते हैं एकोनाइट थर्टी। एकोनाइट थर्टी एक ऐसा medicine है जो हम लोग कोई भी एक्यूट सडन आपका अगर सडनली हठात अगर कुछ प्रॉब्लम आपका हो जाए कि मैंने ये डर सडनली डेवलप कर जाए, तब आप यूज़ कर सकते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं एकदम अर्ली स्टेज का, कभी भी आपको कोई भी डर बैठ जाए मन में, सडनली अपीयर कर जाए, सडननेस इसका कीनोट है, अगर हठात हो जाए तो इसको आप एकोनाइट थर्टी ले सकते हैं। इसका सिम्टम्स जो होता है जनरली ऐसा देखा जाता है कि sudden restlessness due to sudden pain और acute any type of anxiety. इसके साथ और एक हम लोगों का medicine आता है जेल्सीमियम थर्टी। अगर कहीं पे भी आपको सडन डर लग जाए और भय हो जाए, कोई भी बैड न्यूज़ आप सुन ले, उसके बाद आपका हाथ पाँव थर-थर करके कांपने लगे और पसीना छूटने लगे, पैल्पिटेशंस होने लगे, तो आप स्टार्टिंग में ही जो medicine ले सकते हैं जेल्सीमियम थर्टी। और जेल्सीमियम थर्टी और एकोनाइट थर्टी अगर आप ऑल्टरनेट करके ले, किसी भी एक medicine का एक बार डोज और उसका एक डोज, ऐसा करके दो घंटा बाद बाद ले, तो कोई भी एक्यूट और सडन anxiety और पैनिक अटैक बहुत जल्दी एक दो घंटा में ठीक हो जाता है। तो जितने भी ऐसे मेरे पेशेंट्स हैं जो एपिसोडिक या रिकरेंट panic attacks और anxiety डिसऑर्डर का अटैक्स में जूझते रहे हैं, सबको मैंने अपने पॉकेट में ये जो homeopathy का थर्टी नंबर ग्लोब्यूल्स है उसमें बना के जेल्सीमियम थर्टी और एकोनाइट थर्टी रखने को कहा है। वो रखने से उसका एक्यूट जो anxiety panic attacks है ऑफिस में, ट्रेन में, बस में, फ्लाइट्स में या स्कूल्स में एग्जामिनेशंस के टाइम होता था, मीटिंग्स के टाइम होता था, तो वो अभी नहीं होता है। आप थर्टी नंबर ग्लोब्यूल्स में एकोनाइट थर्टी, जेल्सीमियम थर्टी अपने पॉकेट में रख सकते हैं और इस medicine का पाँच गोली, उस medicine का पाँच गोली दस मिनट बाद बाद अगर लेते रहे तो आपका तीन चार पाँच डोज में ही anxiety कम हो जाता है। इसके बाद दोस्तों एक anxiety और पैनिक अटैक का बहुत अच्छा दवाई है जो है इग्नेशिया थर्टी। इग्नेशिया थर्टी में क्या होता है, मन में आपका अगर डर है, बहुत ज़्यादा fear लगता है, रास्ते में चलने में प्रॉब्लम होता है, भय मन में हावी हो गया है, सडनली किसी का डेथ से आपका फैमिली मेम्बर्स हो, आपका फ्रेंड्स हो, आपका कोई भी नियर डियर हो, या कोई डेथ का न्यूज़ टीवी में देखने के सोशल मीडिया कोई भी डेथ हो या उस वैसे टाइप का कोई भी सैड न्यूज़ देखने के बाद ऐसा डर अगर आपके मन में बैठ गया है तो आप दिन में चार टाइम इग्नेशिया थर्टी दो बूंद करके अपनी ड्राई ऑन टंग आप ले सकते हैं। इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है। इसके बाद आता है दोस्तों argentum nitricum thirty. Argentum nitricum thirty एक ऐसा medicine है जो जनरली यंग पीपल्स जो है बहुत ज़्यादा खाना वाना खाता है और गैस्ट्रिक प्रॉब्लम में जूझता रहता है और जिसको हर टाइम डर रहता है मुझको ये बीमारी हो जाएगा, हार्ट अटैक हो जाएगा, पेट फूलने लगता है, उसको आर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी बहुत अच्छा फ़ायदेमंद उसके लिए साबित होता है। आप दिन में चार बार दो बूंद करके ड्राई ऑन टंग ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एक फेमस हम लोगों का medicine है जो आप लोग हर बहुत वीडियो में मैंने बता चुका है कि नाक्स भूमिका थर्टी, ये भी anxiety anxiety के लिए बहुत अच्छा काम करता है। अगर आपका work load, stress load, night watching, corporate pressures, marketing का प्रेशर, टारगेट ओरिएंटेड जॉब बहुत ज़्यादा है और इसके कारण आपका मन में हर टाइम अशांति, आपका मन मन जो है खिटखिट करते रहता है और आप इरिटेबल होते जा रहे हैं, तो आपको नाक्स भूमिका थर्टी हर रोज़ रात में सोने से पहले एक डोज अगर आप लेते रहे तो दो बूंद ड्राई ऑन टंग, तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा, कुछ ही दिन में आपका नींद भी अच्छा हो जाएगा और आपका anxiety भी कम हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों एक हम लोगों का medicine है जो anxiety, वीकनेस, न्यूरोलॉजिकल कारण में मैंने ये पहले भी बताया है, कैलीफॉस सिक्स एक्स। कैलीफॉस सिक्स एक्स लेने से आपका दिन में चार बार लेना है, चार गोली करके थोड़ा सा गर्म पानी से आपको घोट लेना है। इससे भी anxiety में बहुत अच्छा रिलीफ मिल जाता है, स्लीप अच्छा हो जाता है और panic attacks का रिकरेंस जो है वो धीरे धीरे कम होना लगता है। हम लोगों का जितना भी medicine Homeopathy में है उसमें ये जो मैंने बताया ये एक्यूट है, एकदम सडन आपका जो अटैक्स होता है उसके लिए यूज़ इसको किया जाता है। इसके बाद भी arsenic, calcarea carb, lycopodium, phosphorus बोल के बहुत सारे ऐसे medicine है जो anxiety डिसऑर्डर और panic attacks या जो डर का जितना भी बीमारी है उसमें बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट देता है। लेकिन इसके लिए आपको एक एक्सपीरियंस्ड एंड क्वालिफाइड, क्वालिफाइड मतलब BHMS या MD क्या हुआ ऐसा कोई होम्योपैथ के पास जाना है जो ये सब बीमारी को ठीक करने का एक्सपीरियंस रिकॉर्ड्स है उनके पास, उसके पास आपको जाना है, कांटेक्ट करना है। अगर आप तीन महीना, छः महीना, एक साल तक अगर आप लेते रहे तो medicine, तो आपको बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट मिलेगा और आप ज़रूर अपने जो anxiety डिसऑर्डर है इसके लिए आपको कोई भी एलोपैथी केमिकल ड्रग्स का सहारा नहीं लेना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों अगर आप ऐसा कोई medicine anti anxiety, anti depressive, mood enhancer, कोई भी एलोपैथी का ऐसा medicine लेते तो उसका डिपेंडेंसी ग्रो जो ग्रो हो जाता है, महीनों तक सालों तक लेने से उससे बाहर आना एकदम इम्पॉसिबल हो जाता है। उसका साइड इफेक्ट्स में बहुत सारा बीमारियां हो जाता है, ब्लड शुगर बढ़ जाता है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, ओबेसिटी हो जाता है और लाइफ इतना कॉम्प्लेक्स हो जाता है क्योंकि stress और anxiety और डर का जो प्रॉब्लम है ये तो बाहर, इससे बाहर तो आप आ ही नहीं पाए, दूसरा और बीमारी आपके ऊपर हावी हो जाएगा, तो वो एक बहुत ही पेनफुल कंडीशन है। अगर उस कंडीशन से अगर आप बचना चाहते हैं तो आप Homeopathy ज़रूर ट्राई कीजिए और ट्राई करने के बाद आप रिज़ल्ट मुझसे शेयर कर सकते हैं। मेरा हेल्प लगे तो मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, मुझको व्हाट्सअप कीजिए। अगर कोई भी क्वेश्चंस इस बारे में है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए और मेरे वीडियो को अगर अच्छा लगे तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। Thank you.